Hello Friends, आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं अपने YouTube channel Sahosoft Solutions पर। और आप देखना शुरू कर चुके हैं हमारा angular 15 का full tutorial सीरीज। दोस्तों, जैसा कि सीरीज के पिछले वीडियो
हमने प्रॉपर्टी बाइंडिंग के बारे में देखा, बाइंडिंग का क्या कंसेप्ट होता है, उसको कैसे यूज करते हैं, इसका प्रैक्टिकल करके भी हमने देखा। और दोस्तों आपके लिए आज जो वीडियो लेकर आए हैं उसमें हम ये देखेंगे कि एट्रीब्यूट बाइंडिंग क्या होता है, हम कैसे एट्रीब्यूट बाइंडिंग यूज करते हैं, इसका क्या कंसेप्ट होता है, कैसे हम किसी एलिमेंट के एट्रीब्यूट में किसी कंपोनेंट के वैल्यू को सेट कर सकते हैं डायनेमिकली। इन सारी चीज़ों को हम इस वीडियो Tutorial में प्रैक्टिकल करके देखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो Tutorial को। दोस्तों एट्रीब्यूट बाइंडिंग से हम क्या करते हैं कि किसी भी एट्रीब्यूट में हम वैल्यू डायनेमिकली और डायरेक्टली सेट कर सकते हैं। मीन्स कि हमारे कंपोनेंट में कोई जो किसी वेरिएबल में कोई वैल्यू है उसको हम किसी एलिमेंट के एट्रीब्यूट में डायरेक्टली सेट कर सकते हैं। मान लो दोस्तों सपोज करते हैं हमारे पास कोई टेबल है, उसमें टी डी टी आर हमारे बने हुए हैं, तो वहाँ पर हम टी डी में जो कोल स्पैन होता है या टेबल का बॉर्डर हुआ या विड्थ हुआ, हाइट हुआ, उन सारी चीज़ों को हम स्टैटिक सेट करते हैं एच टी एम एल पेज पर, राइट। तो स्टैटिक होता है, जैसे मान लो कोल स्पैन 2 कर दिया, 3 कर दिया, तो स्टैटिक हो गया। बट उसी चीज को जो हमारा 3 और 4 आ रहा है उसको अगर हमें कंपोनेंट से लेकर आना हो तो उस टेबल के जो कोल स्पैन प्रॉपर्टी हुआ उसमें हम डायनेमिकली सेट कर सकते हैं एट्रीब्यूट बाइंडिंग के हेल्प से। तो दोस्तों इसको कैसे करते हैं उसको हम प्रैक्टिकल करके देखेंगे। मीन्स कि हम किस तरीके से डायनेमिकली जो कंपोनेंट का वैल्यू होता है हम किसी एलिमेंट के एट्रीब्यूट में सेट करते हैं, उन सारी चीज़ों को हम प्रैक्टिकल करके देखेंगे। दोस्तों इसका सिंटेक्स आप देख सकते हैं, नीचे लिखा हुआ है कि टीडी में जैसे एटर अटर या एट्रीब्यूट को नोटिफाई कर रहा है, dot col span equal to my col span. ये जो दोस्तों माई कोल स्पैन है ये एक वेरिएबल है जो हमारे टाइप स्क्रिप्ट फाइल में लिखा हुआ है, राइट। और इसमें जितना वैल्यू हम सेट करेंगे डायनेमिकली वो चीजें हमारे जाके एच टी एम एल पर इफेक्ट करेगा, राइट। तो चलिए इसको हम देखते हैं एक बार प्रैक्टिकल करके, तब आपका थोड़ा सा कंसेप्ट और क्लियर होगा और इसका आप साथ ही साथ प्रैक्टिकल करते चलें। तो दोस्तों ये है प्रोजेक्ट जहां पर हम प्रैक्टिकल करके देंगे। दोस्तों ये हमारा app dot component dot H T M L page है। तो चलिए दोस्तों एक हम क्या करते हैं, यहाँ पर एक टेबल बनाएंगे। उससे पहले मैं एक हेडिंग लेता हूँ, राइट, एच टू ले लिया और इसमें मैं लिख लिया कि एट्रीब्यूट एग्जाम्पल, राइट। जब हमारा रन करे तो वेब पेज पे दिखेगा तो थोड़ा सा समझ में आएगा, अच्छा लगेगा, इसके लिए मैंने लिया। ये कोई मैंडेटरी नहीं है एट्रीब्यूट बाइंडिंग के लिए, जस्ट हमने हेडर बनाया, राइट। उसके बाद हम दोस्तों क्या करते हैं, एक टेबल बनाते हैं, राइट। एक हमने टेबल लिया, राइट, और इसमें हमने क्या किया दोस्तों कि हमने एक टीआर बनाया, राइट। इसके अंदर हमने टीडी एक लिया, राइट, और इस टीडी में दोस्तों हमने क्या लिख लिया, स्टूडेंट डिटेल्स, राइट, स्टूडेंट डिटेल्स, राइट। उसके बाद दोस्तों हमने क्या किया, यहाँ पर एक और टीडी लिया, फिर एक और टीडी लिया, राइट, और इसको कॉपी कर लेते हैं ताकि हमारा थोड़ा सा टाइम बचेगा। पूरे टीआर को ही हम एक काम करते हैं, पूरे टीआर को ही कॉपी कर लेते हैं, राइट। हमने कॉपी किया, पेस्ट किया, राइट, और यहाँ पर इस टीडी में हमने लिख लिया दोस्तों, मान लो हमने लिख लिया नेम, या हम पहले आईडी ले लेते हैं, आईडी, उसके बाद हम ले लेते हैं नेम, यहाँ पर नेम लिया हमने, राइट। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों हम कुछ क्लास ले लेते हैं, राइट। उसके बाद दोस्तों हम क्या करते हैं कि एक बार और कॉपी करते हैं और कुछ इसमें डेटा असाइन कर लेते हैं, राइट। मान लो दोस्तों हमने क्या किया, थोड़ा सा ये टेबल बना रहा है ताकि किस कंसेप्ट आपका क्लियर हो। हमने जीरो जीरो वन कर लिया, नेम कर लिया हमने अजीत कुमार, और क्लास हमने कर लिया कुछ भी, आप टेंथ कर लिया कुछ भी, ठीक है। इसके बाद दोस्तों क्या करते हैं कि हम टेबल का बॉर्डर सेट कर लेते हैं ताकि टेबल डिजाइन में दिखे, राइट। इसमें हमने वन कर दिया, उसके बाद इसका थोड़ा सा हाइट और विड्थ भी ले लेते हैं, राइट। इसमें हमने लिख लिया 200 और विड्थ भी हमने कर लिया, राइट, और इसमें हमने लिख लिया 400, राइट। अब इसको सेव करके एक बार देखते हैं टेबल का डिजाइन कैसा दिखता है, राइट। उसके बाद दोस्तों इसमें हम एट्रीब्यूट बाइंडिंग सेट, तो दोस्तों ये देखिए ब्राउजर में दिख रहा है हमारे पास यहाँ पर एट्रीब्यूट एग्जाम्पल लिखा हुआ आ रहा है, उसके बाद नीचे टेबल आ रहा है दोस्तों, राइट। बट ये टेबल का डिजाइन कुछ अच्छा ढंग का नहीं लग रहा है क्योंकि यहाँ पर देखिए स्टूडेंट डिटेल्स है और ये ब्लैंक आ रहा है, तो हम क्यों ना इसको मर्ज कर दे। तो मर्ज कर लिए करने के लिए, करने के लिए हम क्या करते हैं दोस्तों, उसको कोल स्पैन को मर्ज करते हैं। कोल स्पैन टू या थ्री कर दे, थ्री कर देंगे तो तीनों ये जो कॉलम होगा मर्ज हो जाएगा, राइट। तो इसके लिए हम अगर स्टैटिक की बात करें तो स्टैटिक के लिए हम क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पर सिंपली यहाँ पर इसको डिलीट करेंगे, राइट, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, टीडी के अंदर जाकर कोल स्पैन थ्री कर देंगे, तो ये मर्ज हो जाएगा हमारा, राइट। उसके बाद हम ब्राउजर में देखेंगे तो यहाँ पर देखिए हमारे मर्ज हो गया। अब हमारे समझ में आने लगा कि ये डेटा जो है स्टूडेंट डिटेल्स का आ रहा है और नीचे आईडी नेम और क्लास लिखा हुआ है, यहाँ पर जो डेटा डालेंगे नीचे आएगा, राइट। तो दोस्तों ये चीजें हुआ कि हमने स्टैटिकली सेट कर दिया, बस यही चीज अगर हम कंपोनेंट से लाकर एट्रीब्यूट में बाइंड करें तो हमारा एट्रीब्यूट बाइंडिंग कहलाएगा, राइट। तो इस चीज को हम करेंगे कैसे, इसके लिए हम क्या करेंगे दोस्तों, इसके लिए मान लो दोस्तों हमने कोल स्पैन लिया, इसके लिए हम कंपोनेंट और टीएस पेज पर यहाँ पर मान लो एक वेरिएबल ले लेते हैं, राइट, कोल्स, राइट। इसको हमने नंबर टाइप का ले लिया, राइट, नंबर टाइप का लिया और इसमें हमने थ्री असाइन कर दिया, राइट। अब इसको, क्योंकि अब देखो दोस्तों अभी हमारा क्या हुआ, हमने कॉलम ले लिया और जो भी हमारा ये डायनेमिक हो गया, मीन्स कि कंपोनेंट से आएगा। अब इस कोल्स को अगर हम यहाँ पर असाइन कर दें, इसके एट्रीब्यूट में डायरेक्टली सेट कर दें, यहाँ पर हम क्या करें, इसको एट्रीब्यूट बाइंडिंग करने के लिए क्या होता है, एरे ब्रैकेट लेते हैं, ए डबल टी आर अटर लिखेंगे डॉट कोल स्पैन, राइट, और यहाँ पर हम इसको एरे ब्रैकेट को बंद कर देंगे। और यहाँ पर दोस्तों हम क्या करेंगे, इसको हटाकर हम कोल्स को साइन कर देंगे। तो अब ये क्या हुआ दोस्तों, हम यहाँ पर स्टैटिक सेट नहीं कर रहे हैं, हमारा जो डेटा आ रहा है कोल्स का वो हमारे कंपोनेंट पेज से आ रहा है, मीन्स कि वहां पर जो भी चेंज करेंगे, राइट, वहां पर हम अभी तो आपको दिख रहा है डायरेक्टली हमने थ्री दे दिया है, अब हम कंडीशन वाइज भी चेंज कर सकते हैं कि ये चीज आए तो इसका कोलस्पैन इतना डेट, इतना डेटा आए तो इतना कोलस्पैन हो जाए। मीन्स कि किसी भी एट्रीब्यूट को हम किसी भी एलिमेंट के एट्रीब्यूट को डायनेमिकली अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं। तो इसका ब्राउजर पर देखते हैं इफेक्ट सेम वही चीज दिख रहा होगा जैसा कि हमने स्टैटिक सेट करके देखा था, राइट। यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर मैं दिखाता हूँ ब्राउजर में, देखिए यहाँ ब्राउजर में सेम चीज दिख रहा है। अब हम क्या कर रहे हैं, जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं दोस्तों कि यहाँ पर एच टी एम एल में बॉर्डर सेट किया हुआ है वन, जो कि स्टैटिक आ रहा है। इसको भी हम एट्रीब्यूट बाइंडिंग के थ्रू डायनेमिकली सेट कर सकते हैं यहाँ से, राइट। इसके लिए दोस्तों हम क्या करेंगे, आप मान लो दोस्तों हमने ले लिया वी डी आर और इसको हमने नंबर टाइप कर ले लिया, राइट, और इसमें हमने साइन कर दिया। इसमें मान लो दोस्तों हमने वन आ रहा था, यहाँ पर मैंने फाइव कर दिया, तब आपको लगेगा कि हाँ डायनेमिक सेट हो। पहले तो वन ही करके दिखाता हूँ ताकि आपको दिखे, राइट। यहाँ पर इसके बाद हम यहाँ पर जाएंगे और यहाँ पर दोस्तों हम यहाँ क्या करेंगे, अरे ब्रैकेट के अंदर अटर डॉट बॉर्डर, राइट, और हम इसको बंद करेंगे। इसके बाद इसमें हम जो हमने वेरिएबल नेम लिया था V D R, V D R set कर दिया, राइट। इसको हम सेव करके देखते हैं तो आप यहाँ पर देख रहे हैं दोस्तों कि यहाँ पर कोई इफेक्ट नहीं आ रहा है, वैसा ही दिख रहा है। बट इसमें कुछ चेंज करके देखेंगे तब आपको लगेगा कि हाँ डायनेमिकली ये सेट हो रहा है। तो इसके लिए मान लो दोस्तों हमने चेंज किया यहाँ पर, यहाँ पर टीएस फाइल में इसको हम वन के जगह पर अगर हमने फाइव कर दिया तब आपको थोड़ा सा इफेक्ट दिखेगा कि हाँ कंपोनेंट पेज से उठ के आ रहा है डेटा, राइट। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा बॉर्डर चेंज हो गया है, फाइव उठा लिया, मीन्स कि हम इसको डायनेमिकली सेट कर रहे हैं अपने कंपोनेंट पेज से व्यू पेज पर, राइट। तो दोस्तों आपने ये चीजें देखा। अब इसी तरीके से हम इसको, इसके हाइट और विड्थ को भी सेट कर सकते हैं, राइट। हाइट और विड्थ को भी डायनेमिकली हम वेरिएबल ले, लेकर यहाँ पर सेट कर सकते हैं। तो आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे यूज करते हैं एट्रीब्यूट बाइंडिंग। दोस्तों ये बेसिक कंसेप्ट आपका क्लियर हुआ होगा। इसको जब हम यूज करेंगे प्रोजेक्ट लेवल पर तब आपका और अच्छे से समझ में आएगा कि क्या कंसेप्ट होता है। कंसेप्ट यही होता है, इसको यूज करेंगे तब आपको समझ में आएगा हमने पहले क्यों बताया था सारे इस कंसेप्ट को, राइट। तो दोस्तों, तो दोस्तों ये हुआ एट्रीब्यूट बाइंडिंग। आपने देखा कि एट्रीब्यूट का बाइंडिंग कैसे यूज करते हैं, बेसिक कंसेप्ट आपका क्लियर हुआ। जब ये यूज करेंगे हम प्रोजेक्ट लेवल पर तब आपको समझ में आएगा कि हमने आपको पहले बेसिक कंसेप्ट क्यों समझाया था। ये आगे आने वाले जो हम वीडियो बनाएंगे उसमें यूज करके देखेंगे जो हम प्रोजेक्ट लेवल पर काम करेंगे, राइट। तो दोस्तों फिर भी आपके माइंड में कोई कंफ्यूजन है तो हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर कीजिए।
तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को और लोगों में शेयर करिए ताकि सबको देखने को मिले, जिससे कि हमारा मनोबल और भी बढ़ता है और हम नए नए वीडियो लेकर आते हैं आपके लिए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।